हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं बताऊंगा आपको भिंडी के शानदार फायदे। जी हाँ, भिंडी तो सभी खाते हैं, क्या आपको पता है भिंडी के फायदे के बारे में? तो हम आपको वीडियो में बताएंगे, तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को भी Subscribe कर लें। तो चलिए हम आपको बताते हैं भिंडी के बारे में। भिंडी को लेडी फिंगर भी कहा जाता है। अब हम लोग जान लेते हैं भिंडी खाने से कौन-कौन से फायदे हैं। पहला तो जो है कैंसर में। जी हाँ, यदि आप कैंसर को दूर भगाना चाहते हैं तो आप लोग भिंडी का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि भिंडी बहुत ही फायदेमंद होता है इनके लिए। यह आंतों में मौजूद विषैले तत्वों को बाहर निकालती है, जिससे हमारी आंतें स्वस्थ रहती है और यह बेहतर तरीके से भी कार्य करती है। अगला जो है, भिंडी आपके दिल को भी स्वस्थ रखता है, क्योंकि इसमें मौजूद पैक्टिन कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। इसमें पाया जाने वाला घुलनशील फाइबर रक्त में कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, जिससे हृदय का रोग का खतरा बहुत ही कम हो जाता है। अगला जो है डायबिटीज। जी हाँ, भिंडी में पाया जाने वाला यूगोनॉल डायबिटीज के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। यह शरीर में शर्करा के स्तर को बढ़ने से रोकता है, जिससे डायबिटीज का खतरा भी कम होता है। अगला जो है एनीमिया रोग के लिए। जी हाँ, भिंडी का उपयोग आप लोग एनीमिया रोग के लिए काफ़ी कर सकते हैं, यह बहुत ही अच्छा होता है। इसमें मौजूद आयरन हीमोग्लोबिन का निर्माण करने में सहायक होता है और इसमें विटामिन के जो कि रक्त स्राव को रोकने का काम करती है। अगला जो है पाचन तंत्र में। जी हाँ, भिंडी फाइबर से भरपूर होती है। इसमें मौजूद लसलसा फाइबर पाचन तंत्र के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, जिससे पेट का फूलना, कब्ज, दर्द और कोई भी गैस की समस्याएं नहीं होती है। अगला जो है इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करती है, क्योंकि भिंडी में विटामिन सी होने के साथ-साथ यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जिनके कारण यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करके बीमारियों से लड़ने में मदद करती है। इसे भोजन में शामिल करने से कई बीमारियां आपकी खत्म हो सकती है। अगला जो है, यदि आप हड्डी मजबूत करना चाहते हैं तो उनके लिए भी आप भिंडी का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि भिंडी में पाया जाने वाला लसलसा पदार्थ हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि इसमें विटामिन के पाया जाता है जो हमारी हड्डी को स्ट्रॉन्ग करता है।
अगला है आँखों की रोशनी में। जी हाँ, भिंडी आँखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। गर्भावस्था में भिंडी का आप लोग सेवन कर सकते हैं, क्योंकि भिंडी में फोलेट नाम का एक पोषक तत्व होता है जो भ्रूण के दिमाग के विकास को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अगला है भिंडी आपके वजन को भी कम करने का काम करती है। अगला जो है, इनका प्रयोग आप लोग बालों को खूबसूरत, घना, चमकदार बनाने के लिए भी कर सकते हैं। इसके लसलसे पदार्थ को नींबू के साथ शैम्पू की तरह आप इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही आराम मिलेगा। अगला जो है, कब्ज की समस्या में भी आप लोग भिंडी का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसे खाने से मल त्यागने में कठिनाई नहीं होती है। भिंडी का सेवन कब्ज के लिए रामबाण का काम करती है।
तो
है ना शानदार फायदे। और हाँ, इतना फायदा जानकर भिंडी का उपयोग ज़्यादा मात्रा में ना करें, नहीं तो आपके लिए यह खतरा हो सकता है, किसी बीमारी के शिकार हो सकते हैं। यह जानकारी घरेलू नुस्खे पर आधारित है। आपको यह वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई कोई जानकारी के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, टेक केयर।